नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे कि ऐसे विद्यार्थी जो बीपीएससी के माध्यम से निकली हुई वैकेंसी में ग्यारहवीं बारहवीं की कक्षा में पढ़ाने के लिए शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, तो वो ये समझ पाएंगे कि पिछली बार जो परीक्षा हुई थी उस परीक्षा में सवाल कहाँ-कहाँ से पूछे गए थे और किस पोर्शन को हमें ध्यान में रखना चाहिए। वैसे आप सभी के कमेंट्स हम प्रायः चैनल पर देखते हैं और ढेर सारे कमेंट्स हैं कि बहुत कम समय बचा हुआ है तो हम इस परीक्षा की तैयारी कैसे करें। तो एक चीज़ तो आपको ध्यान में रखना है कि बीपीएससी अपने ओर से ही बहुत कम समय दे रहा है। एक महीने में किसी भी परीक्षा की तैयारी करना मुश्किल से भरा हुआ है, लेकिन फिर भी हमारा प्रयास होना चाहिए कि पहले से जो तैयारी करते आ रहे हैं उस तैयारी के आधार पर एक महीने में हम रणनीति बना लें जिससे कि इस परीक्षा में सफलता हासिल कर पाएँ। तो जिस पेपर को हमने देखा है उस पेपर को बहुत सारे विद्यार्थी परीक्षा के दौरान ही देख लिए होंगे या फिर इसके साइट पर भी मौजूद है बीपीएससी के, वहाँ से भी आप इस प्रश्न पत्र को देख सकते हैं। प्रश्न पत्र का हमने मूल्यांकन किया, रिव्यू किया कि हिंदी प्रश्न पत्र जो है 80 सवाल जहाँ से बने हुए हैं वो कहाँ-कहाँ से सवाल बने हैं, ताकि जब आप तैयारी करने के लिए जुटें और अपना टाइम टेबल बनाएं, किताब नोट्स रखें अपने पास, तो उन 80 सवालों को ज़रूर आप देखें कि कहाँ से ये सवाल पूछे गए। तो उसी का हमने एक लेखा जोखा यहाँ पर, अ, बनाया हुआ है जिसको कि डिस्कस करूँगा। आगे हम पेपर के बारे में भी बात करेंगे। तो उम्मीद है कि आप सभी अपने लिए इस पूरे वीडियो लेक्चर को देखेंगे और गंभीरता से देखेंगे, जहां भी जरूरत पड़ेगी, आ, नोट कर लेंगे। तो सबसे पहले हमने पेपर को जब देखा तो देखा कि पेपर में 9 बिंदुओं से सवाल ज़्यादातर पूछे गए। ठीक है, पहला बिंदु दिखाई पड़ा भाषा विज्ञान का। आप सभी को ध्यान होना चाहिए कि ग्यारहवीं बारहवीं की कक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने इसके सिलेबस पर ऑलरेडी पहले ही बातचीत कर ली है और सिलेबस में बताया गया था कि एनसीईआरटी या फिर एससीईआरटी के पाठ्यक्रम पर आधारित, अ, प्रश्न पत्र रहेगा। लेकिन जब हम क्वेश्चन पेपर को देखें तो बहुत सारे ऐसे प्रश्न आए हुए थे जिनको कि हम एनसीईआरटी या फिर एससीईआरटी के पुस्तकों पर ही निर्भर होकर नहीं तैयार कर सकते हैं। तो इसी को हम पूरा इस वीडियो में एक बार देखने का प्रयास करेंगे ताकि आप समय रहते हुए अलर्ट हो जाएं। तो पहला पॉइंट जो है वो है भाषा विज्ञान। भाषा विज्ञान से कुल 11 प्रश्न इस परीक्षा में आए हुए थे जो अभी 2023 में एग्जाम हुआ था। 11 प्रश्न भाषा विज्ञान से, उसमें भी ज़्यादातर प्रश्न देवनागरी लिपि को आधार बनाकर पूछे गए थे। तो अब आपके मन में भाषा विज्ञान को भी थोड़ा बहुत रखना पड़ेगा और इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। इस चैनल पर भाषा विज्ञान से रिलेटेड आपको बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो मिल जाएंगे, प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएंगे। बस ज़रूरत है कि समय निकाल कर एक बार उन्हें देख लीजिए। कई क्वेश्चन आपको इस चैनल से मिल जाएंगे, सीधे सीधे पूछे गए। तो तैयारी करते समय पहले तो आपको भाषा विज्ञान का जो बेसिक है, बहुत टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो बेसिक आप जानकारी होनी चाहिए भाषा विज्ञान से रिलेटेड, वहीं से सवाल बने। दूसरा जो पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, रचना को आधार बनाते हुए प्रश्न पूछे गए। तो अक्सर परीक्षाओं में आप देखते हैं कि कुछ रचनाओं को ध्यान में रखते हुए प्रश्न बन, बनाए जाते हैं, पूछे जाते हैं कि किसकी रचना है, या फिर कई बार रचना की विषय वस्तु से रिलेटेड भी या फिर प्रवृत्ति से रिलेटेड भी सवाल पूछ लिया जाता है। तो हमने देखा कि बीपीएससी में कुल 12 सवाल रचनाओं को ध्यान में रखते हुए पूछे गए, या सीधे सीधे रचनाओं के लेखकों के नाम पूछ लिए गए हैं, या फिर उन रचनाओं में किस चीज़ के बारे में बात की गई है, उसके विषय वस्तु के बारे में। तीसरा जो पैटर्न है यहाँ पर प्रकाशन वर्ष पूछे गए हैं, जो कि आप अगर दूसरे भी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे, यूजीसी नेट की तैयारी करेंगे या फिर यूपी में आने वाली जो भी परीक्षाएं होती हैं उनकी तैयारी कर रहे हैं, या फिर किसी भी हिंदी पट्टी का, वहाँ पर आप प्रकाशन वर्ष से रिलेटेड सवाल देखते हैं और ठीक यहाँ पर बीपीएससी में भी इसी तरीके से सवाल पूछे गए हैं। तो प्रकाशन वर्ष पर आधारित सवालों की संख्या लगभग पाँच के आसपास रही है। सुमेलित पर आधारित प्रश्न भी पूछे गए हैं। सुमेलित वाले प्रश्नों की संख्या कुल पाँच रही है। और ये सब ऐसा नहीं है कि केवल बीपीएससी के क्वेश्चन पेपर में ही पूछे गए, बल्कि आप जब से हिंदी विषय को अपने करियर के रूप में लिए होंगे या फिर परीक्षाओं में बैठे होंगे तो ये सभी तरीके के प्रश्न आप देखे होंगे। प्रकाशन वर्ष हो गया, सुमेलित वाला। इसके बाद है कथन और तर्क पर आधारित प्रश्न। ऐसे प्रश्नों की संख्या कम है, दो प्रश्न मुझे दिखाई पड़े। तो कथन और तर्क यूजीसी नेट की तैयारी करने वाले विद्यार्थी बहुत इस पे ज़्यादा जोर देते हैं। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा पेपर का लेवल तैयार करने के लिए एक दो सवाल रख दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर हमने देखा और क्वेश्चन पेपर को देखकर मुझे अच्छा भी लगा और आप सभी को सचेत करने के लिए भी मुझे पॉइंट मिल गया कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल और बच्चन सिंह को आधार बनाते हुए कुल आठ सवाल पूछे गए। कई जगहों पे तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के सीधे सीधे कथन पूछ लिए गए हैं और कई जगहों पर आचार्य शुक्ल के जो निबंध हैं उनका हवाला देते हुए सवाल पूछा गया है। तो पेपर पर जब हम डिस्कस करेंगे अभी तो वहाँ देख लेंगे। अभी मोटे तौर पर अपने दिमाग में आप रखिए कि बीपीएससी जो सवाल बनाई है या फिर बीपीएससी में जो भी सवाल बनाने वाले एक्सपर्ट हैं, मुझे लग रहा है कि जो पिछली बार पेपर हुआ था वही एक्सपर्ट्स इस बार भी लगभग रहेंगे, जहाँ तक मेरा अनुमान है। मैं मतलब दावा नहीं पेश कर रहा हूँ, लेकिन एक अनुमान के थ्रू, क्योंकि जब किसी को काम दिया जाता है तो ठीक ठाक मतलब उसको काम मिल जाता है, तो मैं भी यही एक्सपर्ट्स रहे। तो रामचंद्र शुक्ल और बच्चन सिंह के कथन भी पूछे गए हैं इसमें, इनकी संख्या आठ रही है, जिसमें कि सात कथन रामचंद्र शुक्ल से रिलेटेड रहे और एक कथन है बच्चन सिंह का। पंक्ति और कथन स्वतंत्र रूप से अलग-अलग रचनाओं से पंक्तियां, खासतौर से कविताओं से रिलेटेड पंक्तियां या फिर कविताओं पे आधारित किसी का कथन पूछ लिया गया या फिर कि, किसी नाटक से कुछ कथन पूछ लिए गए हैं, ऐसे प्रश्नों की संख्या रही है ग्यारह। विशेष लेखक को ध्यान में रखते हुए भी कुछ सवाल बने हुए हैं, जैसे कि सुमित्रा नंदन पंत से सवाल बना हुआ है, ठीक है। इसके बाद और भी कवि हैं, लेखक हैं जिन जिनको कि क्वेश्चन पे हम बात करेंगे तो बताएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि आप तैयारी करते हुए बिना घबराते हुए हिंदी साहित्य के इतिहास में आदिकाल से लेकर आधुनिक काल तक के जितने भी प्रमुख कवि हैं, उन प्रमुख कवियों की रचनाओं को या उनसे रिलेटेड जो भी तथ्यात्मक जानकारियां हैं उनको एक बार अपने दिमाग में जरूर रख लीजिए। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी ढेर सारी किताबें, ढेर सारे नोट्स रखे होंगे, लेकिन अब ज़रूरत है कि एक महीने में आप करें तो क्या करें। ऐसा नहीं है कि आप जीरो लेवल से शुरुआत करने जा रहे हैं, आपने जो भी पहले पढ़ाई की हुई है, इतने दिनों से इस चैनल से जुड़े हुए हैं, तो जाहिर सी बात है कि बहुत कुछ बेस आपका बन गया होगा। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि कोई भी वीडियो आप थंबनेल को ध्यान में रखते हुए या फिर अपने परीक्षा के दृष्टिकोण से मत देखिए, क्योंकि आपके पास 24 घंटे हैं, उसमें से आधे घंटे भी इस चैनल के लिए आप देते हैं तो आपका कहीं ना कहीं बेस मजबूत होगा, ठीक है ना। तो विशेष लेखक और कवि से भी सवाल पूछे गए हैं जिनकी संख्या चार रही है, ज़्यादा नहीं पूछे गए हैं, लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में एक एक क्वेश्चन का बहुत अहम रोल होता है, ठीक है ना, तो देखना पड़ेगा सभी को। अब बात आती है कि हिंदी व्याकरण से रिलेटेड जो प्रश्नों की संख्या रही है लगभग 22 क्वेश्चन है, यानी कि हिंदी व्याकरण आपको अच्छे से तैयार करके जाना है, जिसमें सवाल संधि, समास, तद्भव, तत्सम, कुछ मुहावरे पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो व्याकरण से रिलेटेड 22 सवाल रहे, कुल सवालों की संख्या 80 हो गई है। तो मोटे तौर पर आपको देखना है कि बीपीएससी जो एग्जाम करा रही है या फिर आगे कराएगी, उसमें भाषा विज्ञान से भी सवाल पूछे जा रहे हैं, रचनाओं पर आधारित सवाल हैं, प्रकाशन वर्ष से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सुमेलित से रिलेटेड सवाल पूछे जा रहे हैं, कथन तर्क, आचार्य रामचंद्र शुक्ल से रिलेटेड भी सवाल पूछे जा रहे हैं, उनके इतिहास ग्रंथ को ध्यान में रखते हुए, जिस पर कि हमने अलग-अलग एंगल से बहुत बताने का प्रयास किया हुआ है।
पंक्ति और कथन भी पूछे जा रहे हैं, विशेष लेखक या कवि से भी सवाल आ रहे हैं, और हिंदी व्याकरण। यही नौ पॉइंट हैं जहां से सवाल बीपीएससी के प्रश्न पत्र में मुझे दिखाई दिए, जिसको कि हमने एक जगह कलेक्ट किया है अस्सी सवाल, ठीक है। और जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो ये आपको पार्ट टू में दिखाई पड़ेगा, यानी कि इसका पार्ट वन भी है जिसमें कि चालीस सवाल है और पार्ट टू में अस्सी, टोटल एक सौ बीस प्रश्न आपकी परीक्षा में रहेंगे। तो अभी हम अस्सी क्वेश्चन पर ही बात कर रहे हैं, क्योंकि ये चैनल हिंदी ओरिएंटेड है, साहित्य विषय के ध्यान से हम ज़्यादा पढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो अस्सी सवाल में अगर परीक्षा में आप पैंसठ से सत्तर सवाल भी सही कर लेते हैं तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा। मैं साठ को भी कम नहीं मानूंगा, ठीक है ना। लेकिन आपको पहले समझना पड़ेगा कि सवाल पूछे कहाँ जा रहे हैं, कहाँ कहाँ से उठाए गए हैं। तो उम्मीद है कि धीरे धीरे चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब आगे हम प्रश्न पत्र पर बात करेंगे, केवल बात करेंगे। बहुत सारे विद्यार्थियों के मन में आ रहा होगा कि साथ साथ आप उत्तर भी बता दीजिए, तो उसके लिए मैं आगे से बाद में वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। लेकिन अभी प्रश्नों को आप देख लीजिए कि प्रश्न कैसे पूछे जा रहे हैं। जैसे कि पार्ट वन यहाँ है तो जनरल स्टडीज के तौर पर पार्ट वन दिया गया है और इसमें प्रश्नों की संख्या रहेगी चालीस। तो जनरल स्टडीज का तो कुछ खास आपको देखेंगे कि सिलेबस रहता नहीं है, हर एरिया से कुछ कुछ सवाल रहते हैं, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि कुछ मैथमेटिकल क्वेश्चन है, मतलब जिसको हम अंक गणित पहले बोला करते थे, उस पैटर्न पर आधारित यहाँ पर सवाल आपको दिखाई पड़ेंगे, जिसके लिए आप एक अग्रवाल पब्लिकेशन की किताब आती है उसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। एस चंद की बुक भी आती है अंक गणित की, उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर है, एक नज़र आप देख सकते हैं कि सवाल पूछा कैसे जा रहा है। अंक गणितीय मतलब बहुत इसका जो लेवल है वो नाइन्थ टेंथ क्लास का ही लेवल है, ठीक है। और प्रश्न पत्र जो रहेगा वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में रहेगा। तो परीक्षाओं में आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों के अगर शब्द नहीं समझ में आ रहे हैं तो मैच करके एक दूसरे का देख कर आप कर सकते हैं। कई बार हिंदी बहुत कठिन हो जाती है और कई बार अंग्रेजी, इसलिए दोनों भाषाओं के शब्दों को आप मैच करके लगा सकते हैं। और जिस भाषा में आप कंफर्ट महसूस करते हैं पहले उसी में करिए, बाकी जहाँ पर शब्द कठिन लग रहे हैं तो उनको जाकर मैच करके आप देख सकते हैं। इससे एक दो क्वेश्चन सही होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप पार्ट वन देख रहे हैं कि चालीस क्वेश्चन है और जिस पे कि मैं डिस्कस नहीं करूंगा, हिंदी वाले पर ही मैं फोकस करने का प्रयास करूंगा। पार्ट टू आप देख रहे हैं यहाँ पर हिंदी दिया हुआ है, ठीक है। सवाल पूछा गया पहले ही भाषा विज्ञान से, धीरेन्द्र वर्मा के अनुसार वैदिक ध्वनियों की संख्या कितनी है। तो देख रहे हैं कि भाषा विज्ञान से ही है।
इसके बाद खुसरो की रचना खालिफ बारी के बारे में पूछ लिया गया है, जिसकी कि मैं बात कर रहा था कि रचना पर आधारित भी। फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भाषा विज्ञान पर ही आधारित क्वेश्चन आ गया, प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का क्या नाम, तो जिसको आएगा वो तुरंत बता देगा। और एक चीज और देखना है कि इसमें पाँच ऑप्शन दिए गए हैं। आमतौर पर परीक्षाओं में हम देखते हैं कि चार ऑप्शन रहते हैं, लेकिन बीपीएससी ने पाँच ऑप्शन दिया है। हो सकता है कि इस बार ऑप्शन एक कम हो जाए, लेकिन अभी तक आपको ध्यान में रखना है कि पाँच ऑप्शन रहे। हर ऑप्शन में डी और ई में तो ये दिया हुआ है कि उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि आपको ऊपर के तीन ऑप्शंस को अच्छे से समझना है। इसके बाद इन सबको प्रेजेंस ऑफ माइंड का प्रयोग करते हुए आपको बताना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रश्न सीधे सीधे हैं, लेकिन इनके जो विकल्प है थोड़े से कंफ्यूजिंग पैदा करने के लिए बनाए जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए पश्चिमी हिंदी से रिलेटेड सवाल पूछ लिए गए। पहले परीक्षाओं में क्या पूछा जाता था, किसी एक बोली का नाम दे दिया जाता था और पूछ लिया जाता था कि कौन सी है, लेकिन बदलते हुए पैटर्न में आप देख रहे हैं कि पूछा जा रहा है कि दो बोलियों का नाम बताइए। देख रहे हैं प्रश्न इस तरीके से आ रहा है। खड़ी बोली के लिए सुनीति कुमार चटर्जी ने किस तरीके का शब्द का प्रयोग किया था, तो भाषा विज्ञान की कोई किताब आप पढ़ेंगे सब उसमें मिल जाएगा। खासतौर से भाषा विज्ञान हरदेव, भाषा विज्ञान आप भोलानाथ तिवारी की किताब पढ़ सकते हैं। अब मैंने टेलीग्राम चैनल में इसका पीडीएफ भी भेजा हुआ है और बहुत सारे विद्यार्थी अब पूछना शुरू कर देंगे कि टेलीग्राम चैनल आखिरकार है क्या, तो यही है, Anuraj Hindi Academy ही इसका नाम है। आप टेलीग्राम में खोजेंगे मिल जाएगा। दो तरीके का है, एक है जिसमें केवल मैं ही मैटर को सेंड कर सकता हूँ और दूसरा है जिसमें आप लोग आपस में डिस्कस कर सकते हैं। और कई बार ये देखने में आया हुआ है कि जब हम किसी को ज़्यादा स्वतंत्रता देते हैं तो उसका हनन भी होता हुआ दिखाई पड़ता है। तो जिसमें हम डिस्कस करते हैं उसमें आप देखेंगे कि अदर अदर चैनल्स के भी कुछ कुछ लोग अपनी वीडियोज डालते रहते हैं। तो आ, मैं बहुत ज़्यादा उस पर हस्तक्षेप नहीं करता हूँ, मुझे लगता है कि पढ़ने का ही ये जगह है, तो आप लोगों को जहाँ से भी मैटर मिल रहा है, लेकिन एक ट्रस्ट तो होता ही है कि जब तक आपका ट्रस्टी व्यक्ति जिस पे आप विश्वास करते हैं वो ना कुछ खुलकर बोले, तब तक आप तमाम वीडियोज देख लें, आपको नहीं विश्वास होगा या फिर आत्मविश्वास आपका नहीं बढ़ेगा। तो मैं तो आपको हर परीक्षा के दृष्टिकोण से बताने का प्रयास करता ही रहता हूँ। तो जैसा कि मैंने बताया कि भाषा विज्ञान से रिलेटेड देखिए कैसे कैसे सवाल यहाँ पर आ रहे हैं। देवनागरी लिपि से रिलेटेड देखिए यहाँ पर सवाल आ गया। जिन जिन सवालों को आप देख रहे हैं, ऐसा नहीं है कि अगर आप बहुत दिनों से पढ़ रहे हैं और अचानक एक महीने के अंदर में ही आपको एग्जाम देने का मौका मिलेगा तो आप नहीं कर पाएंगे। हाँ, थोड़ा आप अगर जुड़े रहेंगे उसके साथ तो जो ये टेक्निकल यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं उनको मैच करके आप आ, सही उत्तर तक पहुंचेंगे आसानी से। अगर बीच में अगर आपकी पढ़ाई डिसकंटिन्यू होगी, अनियमित रही होगी, तब थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, नहीं तो कोई ऐसा सवाल नहीं है जिसको कि आप न कर पाएँ। भाषा विज्ञान में जैसे मैंने कहा कि देवनागरी लिपि से ज़्यादातर सवाल हैं, यहाँ पर भी देखिए देवनागरी लिपि से रिलेटेड ही सवाल है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लिपि सुधार के बारे में है, ठीक है। अब यहाँ पर जो कथन और तर्क पर आधारित हमने बताया था कि एक दो सवाल हैं, तो पहला सवाल देखिए यहीं पर है, ठीक है। और ये भी कहीं ना कहीं भाषा को ध्यान में रखते हुए ही पूछा गया, ब्रज भाषा में गीतात्मकता, ब्रज भाषा में परुष वर्णों का अभाव। तो जब तक ब्रज भाषा को आप अच्छे से नहीं पढ़ेंगे, उसके लक्षणों को ठीक से नहीं पढ़ेंगे, तब तक ऐसे प्रश्नों का जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो अब आप धीरे धीरे समझना शुरू कर दिए होंगे कि पढ़ना तो बेसिक तौर पर ही है, लेकिन थोड़ा सा पढ़ाई की जो गंभीरता है, जिसको गहराई कहा जा सकता है, उसमें जाना है। ये अगला सवाल आप देख रहे हैं कि ये भी कथन और स्थापना पर आधारित है, ठीक है। तो ये दूसरा एक तरीके से कथन और तर्क पर हो सकता है, इसको आप देख रहे होंगे। इसके बाद मैंने बताया कि सुमेलित आधारित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो यहाँ पर भाषा को ध्यान में रखते हुए ही पूछा गया है। और आराम से आप अगर भाषा विज्ञान की किताब कोई भी विधिवत तरीके से पढ़े रहेंगे तो इस तरीके के सवालों का जवाब आप दे देंगे। इसके बाद आप देख रहे हैं कि रचना पर आधारित सवाल आ गया कि अग्रदास की रचना कौन है। इसके बाद देख रहे हैं कि सुमेलित वाला प्रश्न यहाँ पर आ गया, इसको आपको मिलाना है। और ये सभी ऐसे प्रश्न हैं कि यूजीसी नेट की तैयारी करते वक्त आप कहीं न कहीं जरूर देखे होंगे। आ, ऐसा कोई प्रश्न नहीं है जो कि आपके लिए नया होगा। और सुमेलित वाले में फायदा ये होता है कि एक दो ऑप्शन अगर आप जान जाते हैं तो भी आप कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसके बाद प्रकाशन वर्ष से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया और यहाँ पर पूछ लिया काव्य कृतियाँ। तो काव्य कृतियाँ आप देख रहे हैं, पहले क्या होता था कि प्रकाशन वर्ष में किसी एक कवि की काव्य कृतियों को उठा लिया जाता था और उसी को इधर उधर करके पूछा जाता था। लेकिन अब बदलते हुए पैटर्न में ध्यान रखना पड़ेगा कि एक से अधिक कवियों की रचनाओं को इसमें जोड़ा जा रहा है, तो आपको इस पैटर्न पर भी तैयारी करना पड़ेगा। जो प्रमुख कवि रहे हैं, उनकी रचनाएं रही हैं, उनकी उनके प्रकाशन वर्ष को ध्यान में रखना पड़ेगा। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं। कथन तर्क वाला सवाल देखिए यहाँ पर आ गया दूसरा, ठीक है। भारतेंदु युग से रिलेटेड यहाँ पर सवाल है, ये हो गया। अभी मैं किसी उत्तर पर नहीं बात कर रहा हूँ, आपको मैं पेपर से परिचित कराना चाह रहा हूँ जो बच्चे इस बार फॉर्म भरें और तैयारी करना चाहते हैं। प्रवृत्ति को ध्यान में रखते हुए देखिए सवाल आ गया है और उसको मिलान करते हुए प्रश्न का रूप आप देख रहे हैं, जो फॉर्मेट है थोड़ा बड़ा है। पहले वन लाइनर तरीके का सवाल पूछ लिया जाता था और चार ऑप्शन रहते थे, आराम से आप हल करके बैठे रहते थे। लेकिन अब क्या है कि नीचे कूट भी दे दिया गया है, तो उससे मिलाना है आपको, ठीक।
अब देख रहे हैं आप कि रामचंद्र शुक्ल से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन सीधे सीधे आपको दिखाई पड़ रहा है कि सिद्धों के बारे में उनके कौन से कथन है। तो अब इस प्रश्न का जवाब वे सभी विद्यार्थी दे पाएंगे जो रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ को लाइन बाय लाइन पढ़े होंगे। अब वो जमाना गया कि वन लाइनर किताबें सरस्वती गोविंद पांडे को पढ़ लेंगे तो आप आ, ऐसी परीक्षाओं को पास कर पाएंगे। तो उम्मीद है कि मेरी बात को आप लोग समझ पा रहे होंगे कि अब मूल किताबों को देखते भड़कने या फिर दूर भागने की जरूरत नहीं, बल्कि प्यार से उनके नज़दीक आने की कोशिश करनी चाहिए। और कब आप आएंगे? जब इस तरीके के चैनल्स, इस तरीके के टीचर्स आपको मिलेंगे जो आपको बिना डराए हुए ऐसी किताबों को पढ़ाएंगे। आ, एक विद्यार्थी ने एक दिन कमेंट्स किया हुआ था कि आ, सर मैं अलग-अलग चैनल्स पे प्रैक्टिस सेट देखती हूँ, वो कोई महिला ही है, मतलब छात्रा के रूप में, तो उन्होंने कहा कि दूसरे चैनल्स पे हम प्रैक्टिस सेट देखते हैं तो प्रैक्टिस सेट बहुत कठिन लगता है और हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा, किसी की कोचिंग, किसी की दुकान या फिर आ, किसी की विद्वत्ता तभी नजर आएगी जब वो आपको केवल सामने कठिन कठिन चीज़ों को दिखाने का प्रयास करेगा। लेकिन आपने महसूस किया होगा कि किसी भी परीक्षा में अगर 100 सवाल का पेपर होता है तो उसमें बिना पढ़े हुए भी आप 60 सवाल कर सकते हैं। आपका गलत कहाँ से होता है? गलत होता है माइनर माइनर कंफ्यूजन की वजह से, द्वंद्व के वजह से, या फिर आप परीक्षा के पहले जो नहीं पढ़ाई किए थे, नियमित नहीं थे, तो उसकी वजह से होता है। मतलब कि 100 सवाल में 60 सवाल बहुत ही आसान आसान रहते हैं, सभी लोग इतना कर लेते हैं। जो अंतर कर होता है वो आगे के जो 20 सवाल होते हैं वो नए भी होते हैं और थोड़ा बदले हुए पैटर्न में होते हैं। तो कोई जरूरी ये नहीं है कि आप खूब कठिन प्रैक्टिस सेट कीजिए। कठिन प्रैक्टिस सेट करने से कोई फायदा नहीं होने वाला है, बल्कि जो चुनिंदा प्रश्न है जो आमतौर पर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं वो आपके नहीं गलत होने चाहिए। जब चुनिंदा प्रश्न या फिर जो बहुत महत्वपूर्ण प्रसिद्ध प्रश्न है उनके उत्तर जब गलत होने लगते हैं तो खुद से असंतुष्टि होती है। आप खुद पे ऐसा लगता है कि मैं क्या पढ़ाई कर रहा हूँ, तो आप हतोत्साहित होने लगते हैं। तो खुद परीक्षा प्रतियोगिता में आप पीछे होने लगेंगे जब बहुत प्रसिद्ध प्रसिद्ध सवाल के उत्तर गलत होंगे। अगर कठिन सवाल के उत्तर गलत होते हैं तो उतना नहीं अखरता, लेकिन आसान सवाल के उत्तर गलत होते हैं जिनको कि आप कर सकते थे तो बहुत अखरता है। तो उसी चीज़ को समझना है। कठिन प्रैक्टिस सेट करने से कोई फायदा नहीं है। मान लीजिए मैं ही रोज आपको अजीब अजीब तरीके के कथन इधर उधर से खोज के ला रहा हूँ या फिर अजीब अजीब तरीके के प्रश्न बना रहा हूँ जिनका कोई लेना देना नहीं। प्रश्न तो आप देखेंगे कि आपके परिचित ही आएंगे, इसी चीज को ध्यान में रखना है। तो शुक्ल जी का देख रहे हैं कथन आया हुआ है और सिद्ध साहित्य को ध्यान में रखते हुए आया है। तो जब तक आप मूल किताब नहीं पढ़ेंगे इस प्रश्न को नहीं कर पाएंगे, इसलिए आपको पढ़ना पड़ेगा।
सुमेलित वाले में वही आ गया, देख रहे हैं सुमेलित से रिलेटेड सवाल आया। फिर से शुक्ल जी का यहाँ पर कथन आ गया और नाटक पढ़ाते हुए हमने खुद बताया था, इसलिए इस चैनल पर जो भी वीडियो आप देख रहे हैं और जो भी बातें हैं उनको थोड़ा सा आपको गंभीरता से लेना पड़ेगा। और मेरी गंभीरता से आपको डरना नहीं है कि मैं गंभीर रहता हूँ, मैं मुस्कुराता नहीं हूँ, मैं कॉमेडी नहीं करता हूँ। ये सब पढ़ने के समय सब जरूरी भी नहीं है, समय वक्त आएगा तो किया जाएगा। आ, आपका समय मेरे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो जिस काम पे मैं आता हूँ उसी पे फोकस रहने की कोशिश करता हूँ। तो हम एक वीडियो लेक्चर में बताए थे नाटक पढ़ाते हुए कि शुक्ल जी का कथन है कि विलक्षण बात यह है कि आधुनिक गद्य साहित्य परंपरा की शुरुआत नाटक से होती है, ठीक है। तो ये उन्हीं का कथन है, इनडायरेक्टली आपको यहाँ पर समझ जाना चाहिए, ठीक है। आगे देख रहे हैं कि शुक्ल जी से सवाल आ रहा है। फिर आ गया प्रकाशन वर्ष से रिलेटेड यहाँ पर कि उपन्यासों का क्रम। तो उपन्यासों को देखते ही आप तुरंत जान जाएंगे कि तो अमृतलाल नागर के सभी उपन्यास हैं। इसके बाद यहाँ पर दिया, दिया गया है कथन, ठीक है, दो कथन यहाँ पर दिए गए हैं। तो एक तरीके से ये देख रहे हैं कथन और तर्क पर आधारित सवाल है। अब इसमें से आपको बताना है पढ़ के, और तभी बता पाएंगे जब आप किसी इतिहास ग्रंथ को अच्छे से पढ़े होंगे तब। यहाँ पर देखिए काव्य पंक्ति आ गई, काव्य पंक्ति से संबंधित, तो हो सकता है कि ये आपके लिए नया सवाल हो। परीक्षा को गुरु भी माना जाता है, तो कोई जरूरी नहीं है कि सौ सवाल आपके पढ़े हुए ही आएंगे, दस पांच सवाल तो ऐसे रहेंगे ही जो कि आ, उस परीक्षा के लेवल को कंट्रोल करेंगे, ठीक है ना। तो ये हो गया। इसके बाद स्वयंभू से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, तो ये मतलब कथन से रिलेटेड है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि रामचंद्र शुक्ल का भी एक कथन फिर से आ गया। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रेम की पीर को ही लेकर, ये न जाने कितनी बार सवाल आ चुका हुआ। जो विद्यार्थी इस चैनल पर जुड़े हों, काफी जो अनुभवी हैं, जो करीब दसों परीक्षाओं में बैठ चुके हैं और एक एक दो दो नंबर से इधर उधर उनका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, वो तुरंत हंस पड़े होंगे कि जी बिल्कुल वही आया है। और मैं शुक्ल जी को पढ़ाते हुए मैं कितनी बार आप लोगों को कह चुका हूँ कि देखने में एक कथन है, लेकिन तोड़ तोड़ के इसमें कई कथन बनाए जा सकते हैं। यही तो है गाइडेंस, इसीलिए तो आप लोग जुड़े हुए हैं। तो जो भी चीज़ें बताई जा रही हैं प्लीज़ उनको आप गंभीरता से और गहराई से समझने की कोशिश कीजिए और उसको एक गुरु की लीक मानकर आप रास्ता बनाइए और मंजिल तक पहुंचने में कोई आपको नहीं रोक पाएगा कभी भी, मैं लिख कर दे रहा हूँ। तो शुक्ल जी का कथन आ गया यहाँ पर। इसके बाद देखिए आप आ गया पंत जी से रिलेटेड क्वेश्चन, ये भी इनडायरेक्टली आप देखेंगे कि शुक्ल जी के कथन से ही रिलेटेड है, ठीक है ना। ये हो गया। इसके बाद आ गया जो बच्चन सिंह के बारे में मैं कह रहा था, बिहारी अकेले कवि हैं, ये भी देखिए कथन आ गया इधर से, तो कथनों पर रिलेटेड सवाल आ रहे हैं। फिर रचना पर आधारित सवाल आ गया कि कठोपनिषद की यम नचिकेता कहानी पर कौन सा है। अभी केवल प्रश्न को आप देखें कि सवाल पूछे कहाँ से जा रहे हैं, जो हमने रिव्यू किया था वो कितना आप ऊपर में है।
जन्म काल के अनुक्रम के आधार पर सवाल पूछा गया है, तो नॉर्मली है, आप युग विशेष के आधार पर देख सकते हैं या फिर आपको याद हो तो ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद एक कथन और आ गया जो कि नई कहानी से रिलेटेड है। तो नई कहानी के जो खास कुछ आलोचक हैं, जिसमें कि राजेंद्र यादव ने कहानी नई का, कहानी और संवेदना का विकास लिखा हुआ है, नामवर सिंह की किताब है कहानी नई कहानी, ठीक है। भीष्म साहनी भी कुछ कहानी संग्रह किए हुए हैं, उसकी भूमिका लिखे हैं, तो वहीं से ये सवाल पूछा गया है। ठीक, देख रहे हैं कि कहानी से आ गया है। हो सकता है कि ये परीक्षा में कठिन तौर पर रहा हो, कोई जरूरी नहीं कि हर सवाल का आंसर आते ही आते रहे, ठीक है ना। प्रश्नों के नेचर को आप देखिए, आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि कुछ सवालों को छोड़कर आप भली भांति आराम से इस प्रश्न को कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए फिर से रामचंद्र शुक्ल का सवाल आ गया केशव दास से रिलेटेड, और कहीं आपको दिखाई पड़ रहा है जो पेपर बनाने वाला है, मैं उसको अप्रिसिएट करता हूं कि वो किताब को पढ़ा हुआ है शुक्ल जी की। कहीं प्रेत इत्यादि दिखाई पड़ रहा है आपको? अगर शायद प्रेत रहता तो इस ऑप्शन में रहता ही रहता। अब तो आपको विश्वास हो गया होगा केशव को कवि हृदय नहीं मिला था, ठीक है, उनमें वह सहृदयता भावुकता नहीं थी। देख रहे हैं कहीं कहीं कठिन काव्य का प्रेत लिखा हुआ है। पहले जो प्रचार प्रसार होता रहा वो आगे चलता रहा, वो समय चेंज हो गया है। और आप लोग इस परीक्षा को पास करके ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों को पढ़ाएंगे तो सही चीज़ पढ़ाएंगे। अब धीरे धीरे आप लोगों को लग रहा होगा कि नहीं सही बात है, ठीक है। तो केशवदास से रिलेटेड यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल का आ गया। अब मिलाना है, अब इस सवाल को तभी आप कर पाएंगे जब शुक्ल जी का बुक पढ़े होंगे। और मैंने बहुत पहले ही ई एम आर एस, मैं बार बार आप लोगों से हाथ जोड़कर कह रहा हूँ कि थंबनेल पर बिल्कुल मत जाइए, क्योंकि मेरी भी कैपेसिटी है, परीक्षाएं जैसे जैसे आती हैं उस हिसाब से मैं करता हूँ। लेकिन हर विद्यार्थी को ये मानकर चलना चाहिए कि ये वीडियो मेरे लिए, केशवदास पर मैं पढ़ा चुका हूँ। अब जैसे कोई ये कॉपी कलम लेकर बैठा रहे कि जब तक मैं बीपीएससी थंबनेल नहीं देखूंगा तब तक इस चैनल को मैं देखूंगा ही नहीं, तब तो काम से आप गए। आपको यहाँ से अपने काम को निकालना है, ठीक है, अपने काम की जो भी चीज़ है निकाल लेना है। मुझे अच्छा लगता है कि कुछ बच्चे दूसरे चैनल पर इंटरव्यू देते हैं और नाम लेते हैं, तो वो प्रैक्टिस सेट या फिर सब्जेक्टिव जो भी नॉलेज प्राप्त करते हैं वो बोलते हैं कि जो मेरे काम की थी मैंने उसको देखा, हाँ उनका योगदान रहा, इतना काफ़ी है। अगर कोई फ्री में पढ़ा रहा है और फ्री में कोई नाम ले रहा है तो आत्मा को बहुत ही सुकून मिलता है कि हाँ चलिए अच्छे लोगों के बीच में बात जा रही है। आ, कहीं मैं ज़्यादा निजी तो नहीं हो रहा हूँ, क्योंकि जब मैं पेपर को देख रहा था तो मुझे लगा कि बच्चों को अलर्ट करना पड़ेगा कि आप अपने अंदर एक क्षमता विकसित कीजिए कि निकालने का प्रयास कीजिए, किसी थंबनेल या फिर स्पेशल कोर्स की, के इंतजार में मत रहिए, मैं यही बताना चाह रहा हूँ। चलिए, तो केशवदास से हो गया। आध्यात्मिक रंग के चश्मे, न जाने कितनी बार ये सवाल पूछा जा चुका होगा परीक्षाओं में कि आप अगर सोते भी रहेंगे तो भी बता देंगे कि ये शुक्ल जी का है और किसके संदर्भ में यहाँ पर सवाल पूछा गया है। ये है नए तरीके से सवाल पूछा गया है। आप देख रहे हैं कि विषय वस्तु पुरानी है, लेकिन पूछने की शैली जो है वो नई है। यहाँ पर आपका दिल खुश हो जाएगा इसको करते हुए तुरंत। आगे रामचरितमानस से सवाल होना ही होना है, किसी न किसी रूप में होना है, तो यहाँ से सवाल आ ही गया। और ये भी जो सवाल पूछा गया है ये नया नहीं है, ऑलरेडी आप प्रैक्टिस सेट रखे होंगे तो वहां पर ये सवाल दूसरे परीक्षा में आ चुका है। जीवन मुँह चाही को नीको पंक्ति में भाव कौन सा है, तो ये थोड़ा सा नए पैटर्न पर सवाल है। तो इस तरीके से आप देख लीजिए कि एक दो सवाल आ सकते हैं। इसके बाद जैसे रामचरितमानस से सवाल आ रहा है, वैसे ही कामायनी से सवाल आना ही आना है। नोट करते जाइए, अगर आप नोट कर रहे हैं तो इन सभी रचनाओं को नोट करिए। और कामायनी में कुल पंद्रह सर्ग हैं, तो इससे सवाल पूछना बहुत आसान हो जाता है। केवल अब वो जमाना गया कि कामायनी कब प्रकाशित हुई, किसकी रचना है, ये सब खत्म हो गया है। अब देख रहे हैं ना यार, हाँ देख रहे हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग देख रहे हैं। यहाँ पर देखिए सवाल पूछ लिया गया, प्रसाद के नाटकों से रिलेटेड कथन दिया गया है कि किसका है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जयशंकर प्रसाद को लेकर नंदुलारे वाजपेयी, नगेंद्र, इन सब का बड़ा रिसर्च रहा, इन लोगों ने किताबें भी लिखी हैं। जयशंकर प्रसाद पे नंदुलारे वाजपेयी ने भी किताब लिखा है, ठीक है ना। तो अब किसका ये कथन है इसको देखना पड़ेगा। ये बस आप देखिए कि कैसे कैसे सवाल उठाए जा रहे हैं। मुक्तिबोध की प्रतिबंधित रचना का उल्लेख कीजिए। तो मुक्तिबोध की रचनाओं को पढ़ते हुए कौन सी उनकी रचना प्रतिबंधित थी आप भली भांति जान रहे होंगे। तो मतलब अब यहाँ पर देख रहे हैं कि सामान्य रूप से नहीं पूछा गया, जो रचनाएं कुछ खास विशेषताओं के लिए फेमस रही हैं वो पूछ लिया गया है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर सुमेलित पूछ लिया गया। मैं बार बार जब आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटकों के बारे में पढ़ा रहा था तो मैंने कहा था कि उनके नाटकों की विधागत विशेषताओं को बिल्कुल आप ध्यान में रखिए कि कौन क्या है, ठीक है ना। तो जब आप जानेंगे तभी होगा। भारत दुर्दशा बताया गया था कि नाट्य रासक है, इसी तरीके से अंधेर नगरी, इसमें एक दो मिल गया तो आपका हो गया, ठीक है ना। तो आगे के लिए इस चीज को ध्यान में रखना है। जन्म वर्ष के हिसाब से भारतेंदु योगीन जितने भी लेखक हैं उनका दे दिया गया है। तो इस तरीके से सवाल बन रहे हैं। अब मैला आंचल से रिलेटेड यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सवाल उपन्यास और पात्रों का सही मिलान है।
ठीक, तो जो फेमस फेमस उपन्यास हैं उनको देखना है आपको। मैला आंचल हिंदी पढ़ने वाले सभी विद्यार्थी पढ़े रहते हैं, नदी के द्वीप भी पढ़े रहते हैं, गोदान, झूठा सच, क्या ये सभी नाटक, ये जो ये सभी जो उपन्यास हैं ये आपके लिए पहली बार है? आप ऑलरेडी किसी न किसी समय जरूर पढ़े। मैं उन विद्यार्थियों की नहीं बात कर रहा हूँ जो कोई वन लाइनर किताब खरीद के चुपचाप बैठे हुए हैं, उनके लिए मैं नहीं कर रहा हूँ। उन विद्यार्थियों के लिए जो बीए और एमए के दौरान जरूर इन उपन्यासों को पढ़े होंगे। अभी तो और कुछ महत्वपूर्ण उपन्यास इसमें रखे जा सकते हैं, जैसे शेखर एक जीवनी, ठीक है, बाणभट्ट की आत्मकथा, जो कम से कम यूजीसी नेट के सिलेबस में तेरह चौदह उपन्यास लगे हैं, उनको तो आप ध्यान में रखिए, उतना रखेंगे तो भी काम चल जाएगा। ठीक, इसके बाद आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया, ये देखिए, ठीक है, सवाल भी उसी में है और प्रश्न भी उसी से बना हुआ है, तो इसको तो आप बता देंगे। फिर कवि की पंक्तियां पूछ ली गई यहाँ पर। इसके बाद आप देख रहे हैं कुछ कुछ सवाल आप देख रहे हैं कि पुराने ही हैं, बस थोड़े से नए फॉर्मेट में देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, ये भी सवाल खूब पूछा जाता है। फीकी पे निकी लगे कहिए सब बिचारी, सबको मन हर्षित करे ज्यों विवाह की गारी। मैं अभी उत्तर पर बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूं, बस आप सभी को बता रहा हूं कि सवाल की पृष्ठभूमि या फिर आधार कहाँ कहाँ से रहा है, उसी हिसाब से आपको तैयारी करनी है। ठीक है, एकांकी से सवाल पूछ लिया गया, मेड़ तोड़ दी, अभी किसका है। कुछ पुरस्कार से रिलेटेड और साक्षात्कार यहाँ पर आ गया रामदरस मिश्र का। ठीक, इसके बाद है कुछ पंक्तियां पूछ ली गई हैं। फिर मन्नू भंडारी का पूछ लिया गया यहाँ पर कि इनकी कौन सी, कौन सा संग्रह नहीं है। ठीक, तो नॉर्मली सवाल पूछे गए। आप देखिए यहाँ पर पुस्तक को ध्यान में रखते हुए पूछ लिया गया, एक कथन दिया गया है और पूछ लिया कि ऐसे घुमक्कड़ मवाली के विषय में कथन किस लेखक का है। तो इसमें आप देखिए घुमक्कड़ दिया है तो कहीं राहुल सांकृत्यायन का नाम नहीं दिया है, इसका मतलब ये और किसी का नाम दिया गया है। ठीक है ना। हरिशंकर परसाई से रिलेटेड देखिए सवाल आ गया, बहुत छोटा सवाल है इस तरीके से। इसके बाद आप देख रहे हैं कि चिंतामणि से सवाल पूछा गया है। अनुभूति के द्वंद्व से ही प्राणी के जीवन का आरंभ होता है, उच्च प्राणी मनुष्य भी केवल एक जोड़ी अनुभूति लेकर आता है। तो चिंतामणि पूछा जा रहा है कि किस निबंध का प्रारंभिक रूप है। तो हर हिंदी पढ़ने वाले विद्यार्थी के पास चिंतामणि भाग एक तो हर हालत में होनी चाहिए। चिंतामणि के चार भाग हैं, लेकिन कम से कम जो पहला भाग है वो आपके पास होना ही चाहिए। इसके बाद देखिए सवाल यहाँ पर पूछ लिया गया अंधेर नगरी से रिलेटेड कथन दिया गया है और पूछा गया कि किस पात्र का है।
तो आप अंधेर नगरी छोटी कक्षाओं में भी पढ़े होंगे, बड़ी कक्षाओं में भी पढ़े होंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन इत्यादि में भी, ठीक है ना। तो बस ध्यान रखना है कि भाई इस तरीके से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए पूछ लिया गया कि पर्दा उठने पर अंधेरे में सुनाई देता धम्मम शरणम गच्छामि नाट्यकृति के प्रथम अंक से प्रारंभ होता है। तो जो कुछ हमने किताबें बताई हुई थी कि ग्यारहवीं बारहवीं में ये किताब आप पढ़ेंगे तो उसमें जो बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन या फिर बिहार में जो ग्यारहवीं बारहवीं में किताबें चलती हैं वहाँ से भी कुछ कुछ सवाल उठाए गए हैं, ठीक है। कुछ कुछ सवाल एकदम से आसान है। अब मुझे लग रहा है कि जिस हिसाब से कट ऑफ गई हुई है वो आसान सवाल के थ्रू ही जा पाई उतनी, ठीक है ना। तो तीस दिन में कोई कितना अध्ययन कर सकता है या फिर तैयारी कर सकता है, वो भी उसके क्षमता पर ही निर्भर करता है। यहाँ देखिए सवाल पूछा गया अतीत के चलचित्र, अतीत के चलचित्र यानी महादेवी वर्मा से के अतीत के चलचित्र से ले लिया गया है। अब जब आप इसको पढ़ेंगे तभी तो बता पाएंगे कि ये किसका कथन है ना। फिर इसके बाद आ गया आषाढ़ का एक दिन से। जितनी भी रचनाएं यहाँ पर बोली जा रही हैं, नाम जिनका जिनका लिया जा रहा है, कोई ऐसी रचना नहीं है जो कि आपके लिए नई होगी। लेकिन सवाल अब रचना रचनाकारों लेखकों तक नहीं रहा, बल्कि उनके अंदर से पूछे जा रहे हैं। ये है चीज आपको देखने की। कुछ कुछ सवाल बीच बीच में कठिन दे दिए जा रहे हैं, कुछ कुछ आसान दे दिए जा रहे हैं, ठीक। कुछ आलोचनात्मक पुस्तकों का नाम दिया गया है। अब यहाँ से शुरुआत होती है व्याकरण की, जो मैं 22 के आसपास में लगभग बोला था। अब यहाँ से धड़ाधड़ आप देखेंगे कि लगातार व्याकरण से रिलेटेड क्वेश्चन है, जिसमें कि व्याकरण की कुछ किताबें हैं। जिस भाषा विज्ञान की मैं चर्चा बार बार कर रहा था कि भोलानाथ तिवारी की खरीदना, देखिए यहाँ पर सवाल के रूप में आ गया है। कामता प्रसाद गुरु की किताब पर भी मैंने चर्चा की हुई है, यहाँ पर आया हुआ है, ठीक। इसके बाद आप देख रहे हैं कि प्रत्यय से रिलेटेड सवाल है, संकर शब्द कौन कौन से हैं, संधि विच्छेद, व्यंजन किस प्रकार का है, उत्क्षिप्त व्यंजन कौन सा है, फिर संधि पूछी गई है, समास पूछा गया है, देख रहे हैं आप। फिर इसके बाद कुछ पदबंध टाइप के सवाल पूछे गए हैं, ठीक। कुछ का है कि हिंदी से अंग्रेजी में जो कुछ अनुवाद होते हैं, अनुवाद का भी एक दो, एक दो सवाल अनुवाद से रिलेटेड भी पूछे गए हैं, केवल शब्दों का अनुवाद है, पर्यायवाची है। अब ये सब विविधता से भरे हुए प्रश्न हैं। अब ये कोई बोले कि हमें तो बहुत पढ़ना पड़ेगा, मैं क्या करूं, तो फिर उसके लिए तो मैं नहीं ज़्यादा जवाब दे पाऊंगा। किताबों का नाम बता दिया गया, उन किताबों को अच्छे से आप देख सकते हैं। शुद्ध अशुद्ध वाक्य विन्यास इत्यादि भी पढ़ना है, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न आप देख रहे हैं कि सवाल के रूप में आए हुए हैं। मुहावरे भी कुछ कुछ हैं, लोकोक्तियाँ भी हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि व्याकरण से भी सवाल पूछे गए, अच्छे खासे पूछे गए। तो उम्मीद है कि बीपीएससी ग्यारहवीं बारहवीं कक्षा के लिए पेपर का जो लेवल है वो किस प्रकार का था, क्योंकि सिलेबस में कहीं बहुत स्पष्ट रूप से नहीं लिखा गया है, बस बता दिया गया कि ये इसका सिलेबस रहेगा एनसीईआरटी एससीईआरटी पुस्तकों पर आधारित रहेगा। तो संयोग की बात यह है कि एससीईआरटी की पुस्तक पर तो हमने ज़्यादा नहीं चर्चा की है, लेकिन एनसीईआरटी की पुस्तक पर हमने पूरा विचार कर लिया है, छठी से लेकर बारहवीं तक। और ये मेहनत हमने की थी केवीएस के एग्जाम के दौरान। तो मेहनत कोई भी व्यक्ति एक बार करता है, उसका परिणाम उसको कई बार उसका फल अच्छा मिलता है। जैसे आप एक बार अगर अच्छे से मेहनत कर लेंगे तो आप देखेंगे कई परीक्षाओं में एक से अधिक बार आप सफलता हासिल कर लेते हैं। तो अब ये कोई सोचे कि मैं बीपीएससी के थंबनेल से ही एनसीईआरटी पढ़ाना शुरू करूं तभी मैं पढ़ूंगा, तब तो मुश्किल है। आपको अपने अनुसार, अपने ज़रूरत के अनुसार इस चैनल पे जो भी वीडियोज पड़ी हुई हैं उनको देखना पड़ेगा। तो उम्मीद है कि आप बीपीएससी के पेपर पैटर्न से और मैं जो कुछ आपको गाइड दिया या फिर गाइड करने का प्रयास किया, दिशा देने का प्रयास किया, उसको भली भांति आप पढ़ समझ चुके हो, ठीक है। और यही जब आप समझ जाएंगे तो आसानी से इस परीक्षा को आप पास कर पाएंगे, क्वालिफाई कर पाएंगे और एक अच्छी नौकरी पा पाएंगे। और आपको लगेगा कि यहाँ पर क्या बकवास हो रही है, तब तो थोड़ी सी मुश्किल है, क्योंकि जीवन में हर चीज़ें बकवास के रूप में नहीं लेनी चाहिए। कुछ कुछ चीज़ें जो होती हैं वो आपके जीवन को सही दिशा देने वाली भी होती हैं। और मैं तो बहुत लकी हूँ कि मेरे चैनल से जितने भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं वो बहुत ही सिंसियर हैं, गंभीर हैं और अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं, तो उनका सहयोग क्यों न किया जाए। इन्हीं वजहों से मैं आप सभी से जुड़ा हुआ हूँ और समय निकाल कर मैंने पेपर को पहले देखा, छांटा, जो ऊपर मैं किया हूँ ये आसान काम नहीं था, ठीक है ना। इसको पढ़ने के बाद मुझे लगा कि ये इस, इसी एरिया से सवाल पूछे जा रहे हैं और इतना भी अगर मैं बता देता हूँ तो हमारे बच्चे इतना अलर्ट रहने वाले हैं जो कि कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। बाकी विश्वास पे दुनिया कायम है और आप विश्वास कीजिए कि समय रहते ही आप जो भी ज़रूरतमंद चीज़ें रहेंगी प्रैक्टिस से सब्जेक्टिव नोट्स वो प्रस्तुत करने का हम प्रयास करेंगे। तो इन्हीं बातों के साथ मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।